आइए कहानी वाचन के माध्यम से बच्चों में पढ़ने के कौशल को बढ़ाएं। ऐसी कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े रहें। एक बार एक बूढ़ा कंजूस आदमी था, जो एक बगीचे वाले घर में रहता था। बूढ़ा कंजूस आदमी अपने सारे सोने के सिक्के अपने बगीचे में पत्थरों के नीचे छिपा देता था। हर रात सोने से पहले कंजूस आदमी अपने सिक्कों को गिनने के लिए बगीचे में जाता था। उसने हर दिन वही दिनचर्या जारी रखी, लेकिन उसने कभी एक सोने का सिक्का खर्च नहीं किया। एक दिन एक चोर ने बूढ़े कंजूस आदमी को अपने सिक्के छिपाते हुए देख लिया। एक बार जब वो बूढ़ा आदमी अपने घर के अंदर चला गया, चोर पत्थरों के नीचे छिपा सारा सोना ले गया। अगले दिन जब बूढ़ा आदमी अपने सिक्कों को गिनने के लिए बाहर आया तो उसने देखा कि सोने के सिक्के वहां नहीं थे और वो जोर जोर से रोने लगा। उसके पड़ोसी ने चीख पुकार सुनी और दौड़ता हुआ आया। वो पूछने लगा कि क्या हुआ है। क्या हुआ था ये जानने के बाद पड़ोसी ने पूछा, तुमने अपने घर के अंदर पैसे क्यों नहीं रखे, जहां सोने के सिक्के सुरक्षित रहते? पड़ोसी ने जारी रखा, इसे घर के अंदर रखने से आपको कुछ खरीदने की आवश्यकता होने पर आसानी हो जाती। कुछ खरीदूं? कंजूस ने उत्तर दिया, मैं अपना सोना कभी खर्च नहीं करने वाला था। ये सुनते ही पड़ोसी ने एक पत्थर उठा कर दिया। फिर उसने कहा, यदि ऐसा है तो इस पत्थर को ही बचा लो। यह उतना ही बेकार है जितना सोना जो तुमने खो दिया है। सीख, कब्जा उतना ही महत्वपूर्ण है जितना इसका उपयोग करें।